बहुत साल पहले एक धन्वान राजे में बहुत बड़ा और पुराना बर्गत का पेड़ था उस पेड़ पर एक कववा और कववी का जोड़ा रहता था ये जोड़ा दिनबर बोजन की तलास में बाहर रहता और स्याम होते ही लोटा था उसी पेड़ के पास एक दुस्ट सांप भी रहता था कववा कववी का जोड़ा भोती आराम से गुजर बसर कर रहा था इसी बिच कववी ने अंडे दिये दोनों बहुत खुश थे लेकिन एक दिन जब वो बाहर गए तो सांप उनके अंडे को खा गया दोनों बेचारे पहुत रहे अब हर साल मौसम आने पर कववी अंडे देती और वो सांप मौका पाकर उनके घोशले में जाकर अंडे खा जाता वो दोनों समझ ही नहीं पा रहे थे कि आखिर उनके पच्चों का दुस्मन कोन है लेकिन जल्दी वो समझ गए कि हो ना हो यहे काम तो उस सांप का ही है सांप तो अंडे खा कर चला गया लेकिन कववी के दिल पर जो बीता वो सोचा भी नहीं जा सकता था कववे ने अपनी पत्नी को धांडस बंदाया और कहा अब हमें सत्रू का पता चल गया है तो हम कुछ उपाय भी जरूर सोची लेंगे तुम परिशान मत हो हम कुछ करते हैं इसका कववे ने काफी सोचा और अपने मितर लॉमडी से सला लेने के लिए दोनों उनके पास गए और लॉमडी ने अपने मितरों की दुख बरी कहानी सुनी लॉमडी ने काफी सोचने के बाद कहा मितरो तुम्हें पेट छोड़ कर जाने की जरूरत नहीं है मेरे पास एक आइडिया है जिससे हम दुष्ट सर्प से चुटकारा पा सकते हैं लॉमडी ने अपने चतुर दिमाग में आई तरकीब बताई और उन्होंने लॉमडी को धन्यवाद दिया और अपने घर लोट गए दुरसल उस परदेश की राजगुमारी एक तलाब में अपनी सहलियों के साथ खेलने के लिए आया करती थी और उनके साथ उनके बोड़ीगार और सेनिक भी आते थे जब राजगुमारी और उनकी सहलियों तलाब में सनान करने के लिए उतरी तो योजना के अनुसर कववा उड़ता हुआ वहां आ गया और उसने पहले तो राजगुमारी और उनके सहलियों का ध्यान आकरसित करने के लिए काम काम का सोर मचाया फिर राजकुमारी तथा उसकी सहलियों के द्वारा उतार कर रखे गए कपड़े और आबुशनों में से राजकुमारी का पिरिये, हीरे और मोतियों का हार वहां से अपनी चौंच में दबा कर उपर उड़ गया सभी सहलियां जिल लाई अरे रुको वे राजकुमारी का हार उठाकर ले जा रहा है देखो राजकुमारी का हार ले गया वो कववा सेनिकों ने उपर देखा तो सचमुच में एक कववा हार लेकर धीरे धीरे उठता जा रहा था सेनिक उसी दिशा में दोड़ने लगे कववा सेनिकों को उसी पेड की ओर ले आया जब सेनिकों ने कुछ ही दूर पर रह गए तो कववे ने हार इस परकार से गिराया कि वे सांप के बिल के अंदर जाकर गिरा सेनिक दोड़ कर उस बिल के पास पहुंचे तो उन्हों ने वहाँ पर हार के पास एक बड़े से सांप को देखा तो सेनिकों ने उसे भाले उसे उस सांप के टुकड़े टुकड़े कर डाले वो दुस्ट सांप मर गया, कववा कववी बहन खुश थे तो हमें इस कहाने से यह सिक्षा मिलती है शरीर से आप भले ही कमजोरो लेकिन सूजबूज का उपयोग करकर हम बड़ी से बड़ी ताकत और दुस्मन को हरा सकते हैं बुद्धी का प्रियोग करके हर संकट का हल निकाला जा सकता है